नमस्कार, मैं प्रिय रंजन और आज के इस एपिसोड में डिस्कस करेंगे जियो फाइनेंशियल सर्विस स्टॉक के बारे में। As per my own experiences मुझे ऐसा लगता है कि इस समय रिलायंस को इन कैश करके जियो फाइनेंशियल सर्विस लिमिटेड में एक अपॉर्चुनिटी लिया जा सकता है। तो पहले जियो फाइनेंशियल के रिसेंट के न्यूज़ को समझे, उसके बाद रिलायंस के लेवल्स को भी डिस्कस करेंगे। यहाँ देखेंगे तो mutual fund market value in the stock as February 24 लगभग 10 करोड़, लगभग जो है 1000 करोड़ के आसपास का हो चुका है। यहाँ देखेंगे 9973 यानी 10,000 करोड़ के आसपास का जो है वैल्यूएशन म्यूचुअल फंड का इस स्टॉक में हो चुका है। ठीक है, इस समय बहुत सारे हमने यहाँ देखेंगे तो बहुत सारे एक्विजिशन हमने सिक्का पोर्ट और जामनगर के द्वारा देखा, जो कि हमने आपको कहा कि लगभग लगभग 10 करोड़ शेयर जो Reliance industry holding private limited ने बेचा और ये ये आ, सिक्का पोर्ट टर्मिनल और जामनगर पावर यूटिलिटी के द्वारा बाइंग करा गया है। रिसेंट के जियो फाइनेंशियल सर्विस में देखेंगे तो डिलीवरी बेटर दिख रही है, जो टेक्निकल ट्रेंड है वो भी स्ट्रांग दिख रहा है। आज का वॉल्यूम लगभग दो करोड़ का। और एक बार चार्ट को देख लें तो ये कंटिन्यूअस अपने सपोर्ट को ब्रेकडाउन नहीं कर रहा है, कंटिन्यूअस सपोर्ट रिस्पेक्ट कर रहा है। मैं चाह रहा हूं कि एक बार सपोर्ट को ब्रेकडाउन करें और ये जोन बिटवीन 284 टू 310 का मिले, जहां एक बाइंग जोन दिख रहा है। तो अगर आप इन्वेस्टर हैं तो इस जोन का वेट करें, क्योंकि अगर एक बार भी ब्रेकडाउन होता है तो ये जोन इजिली मिलेगा जहां आप एक्वायर कर सकते हैं। और मोमेंटम ट्रेडर जो भी हैं वो 360 पे अपना जो है बगुला वाला नजर डाल दें इसके ब्रेकआउट पे लेने के लिए। इस समय रिलायंस देखें तो 2905 ट्रेड पे दिख रहा है, पास्ट थ्री मंथ में लगभग 22% और लोअर प्राइस से देखेंगे तो लगभग लगभग 35%। मुझे लगता है कि ये एक जोन है जहां पे आपको मिल सकता है इजली। और अगर आप short to medium term trader हैं, बहुत लंबे समय के लिए नहीं होल्ड करना चाहते, तो रिलायंस को एग्जिट करके इसी पैसे से आप जियो फाइनेंशियल शेयर सर्विस को आप देख सकते हैं। तो।